आप लोग जानते हैं कि सरकार महिलाओं को फ्री सिलाई मशीन दे रही है अब इस सिलाई मशीन को लेना कैसे हैं लोगों के लगतार सवाल इस चीज को लेकर उठ रहे हैं पर आप लोग अप्लाइ कर सकते हैं किस तरह से आप लोग सिलाई मिशीन लेते हैं आपके घर में भी जरूर आपकी मदर हैं सिस्टर हैं उनके लिए लिए लाब जो है वो आप उठा सकते हैं और या अगर कोई महिला खुद इस खबर को सुन रही है तो यह बहुत अच्छी मैं आपको फिलाल बता दू फ्री सरकार की तरफ से दी जा रही सिलाई मिशीन को लेने के लिए क्या कुछ आप लोगों को करना होगा किसी ओजना का प्रॉफिट इफायदा भारत में रहने वाली कोई भी महिला जो है वो उठा सकती है अपलाए करने के लिए जो महिला की उ सर्टिफिकेट चाहिए आपकी आईडी कार्ट चाहिए होगा यानि की पहचान पत्र आपको मुबाइल नमर चाहिए आपकी पास्पोर्ट साइस पोटर चाहिए ऑनलाइन आप लोग इस चीज़ के लिए अपलाए कर सकते हैं इनकी ओफिशल वेबसाइट पर जाने के भी दस स्टेट्स में ये महिलाओं को दिया जा रहा है और जल्द ही जो है ये बाकी स्टेट्स के लिए भी ला जाएगा यूटीज के लिए ला जाएगा फिलहाल हर्याना गुजरात मद्विदेश महाराश्ट्रा यूपी टमिलाडू कर्णाटका राजस्तान उसके बाद 36 गड़ और बिहार ये जो फिलहाल 10 स्टेट्स हैं जहां पर ये फायदा लोगों को दिया जा रहा है हाला कि भारत में रहने वरी कोई भी महिलाओं को भी दिया जाएगा अभी तक कि जानकारीगी में फिलहाल बात करू तो ये बहुत अच्छी चीज है जो महिलाओं को बह ये कर सकते हैं आप लोग अपनी वाइट के लिए अपलाऑ कर के इस वीडेयो को देख रहे हैं जब सिलही का मशीन का काम जानेगी जब सिलही का काम जानेगी अपने लिए या किसी के लिए तो इसके उन्हें मंतली income भी आएगी जिससे काफ़ी ज़ादा फाइदा महिलाओं को होगा इसलिए महिलाओं आत्मनिर्बर बने इसलिए ये फैसला जो है वो लिया गया है और free सिलाई मिशीन महिलाओं को दी जा रही है आप इसके लिए apply कर सकते हैं तो जल्द से जल्द आप इसके लिए अप्लाए करें, अगर इसके बीच कोई परशानी आपको आती है, अप्लाए करने का पता नहीं चलता है, या कुछ भी आपको होता है, तो आप हमारे चैनल में दिये गए कमेंट बॉक्स में, अपनी राए रखकर अपनी जो भी बात होनी चाहिए या 12,000 से कम होनी चाहिए, 12,000 से जादा इसमें नहीं चाहिए होगी, इंकम सर्टिफिकेट साथ लगेगा, एज प्रूफ आपको साथ लगेगा, अधार काड आपको साथ लगेगा, 20 साल से 40 साल के बीच की जो महिलाए हैं, जिनकी उमर हैं, वो इसका लाप उ देखते रहे हैं, आप अले टाइम सुझर कामरा परसन को दीजेए इजाज़त जेह